नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल दाबंदे भारत दिली सरकार ने दिली में हर घर नल में 24 गंटे साफ पानी पहुचाने की एक योजना बनाई है इसको लेकर मुख्यमंत्री अर्विन के ज़िवाल ने एक बैठक भी की इस बैठक में जानकारी दी गई कि मानसून के दोरान यमनम आने वाले अत्रिक तुजल को स्टोर कर उसे शुद्ध करके लोगों के घरों तक पहुचाया जाएगा इस प्रोजेक्ट को पहले दिली सरकार पाइलेट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू करेगी इसे लेकर मुख्यमंतुरी ने सम्मन्न रदिकारियों को निर्देश भी दे लिए कि वजीराबाद जलाशे के उपरी शोर पर 469 एकल का कैच्चमेंट वेट लेंड जलाशे बनाया जाएगा बारिश के पानी को शुर्द करने की योजना को लेकर हुई उच इस तरी बैठक में मुख्यमंतुरी अरविंद के जरिवाल ने कहा है कि दिली सरकार की योजना है कि मानसून के दोरान यमना में आने वाले अत्रिक्त पानी को जलाशों में स्टोर किया जाएगा और उसे शुद्ध करके लोगों के घर तक पहुँचाया जाए मुख्यमंतुरी के अद्धिक्ष्टा मुहीस बैठक में सम्वंधित अधिकारियों दोरा सुजाब दिये गए और दो प्रस्तावों पर सेहमती बनी इसमें पहला यमना नदी के पश्चिमी तर्ट पर इस तित बजीराबाद जलाशे के उपरी छोर पर पाइलिट आधार पर 499 डेकर का कैचमेंट वेट लेंड जलाशे बनाया जाए इस जलाशे में मांचून के करीब 1735 एमजी पानी को स्टोर किया जा सकेगा और दूसरा 20 एकल का ओफ रिबर मिनी जलाशे बनाने पर विचार किया गया जिसकी गेराई करीब 10 मीटर तक होगी और यहां करीब 220 एमजी मांसून को पानी इस्टोर किया जा सकेगा इसे लेकर मुख्यमंद्री ने कहा कि दिली सरकार दिली में फैजल की कमी को पूरा करने के लिए कई तरह के कदम उठा रही है इसी के मद्दे नज़र दिली सरकार ने यमन नदी के मांसून और बाल के पानी को स्टोर करने की रणनीती बनाई इस पर तेजी से काम भी चल रहा है इस बैठक में दो प्रस्तावों पर भी विचार दिमुश्क किया गया इन दनों प्रस्तावों पर आगे बढ़ने के लिए संबंदी तभिकारियों को निर्देश दिये गए अगर आपको भी ये वीडियो पूस्ट आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अमस्कार